जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। Defence Update BHARAT पर आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, हमारे DRDO एक advanced technology based flying torpedo पर काम कर रहा है, जिसे 20,000 फीट ऊंचाई से फायर किया जाएगा और डायरेक्ट एनिमी सबमरीन को ये टॉर्पीडो जाके डिस्ट्रॉय करेगा, हिट करेगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे DRDO की तरफ से टॉर्पीडो या सुपर स्पोर्ट की सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड रिलीज को डेवलप विकसित करने के बाद अब हमारे DRDO जो कि एक advanced technology based smart torpedo के ऊपर काम कर रहा है, जिसका नाम सायना रखा गया है, जिसके लिए DRDO की तरफ से एक add-on kit को डेवलप किया जा रहा है। ये एक बहुत ही एडवांस्ड टॉर्पीडो होगा जिसे ऊंचाई से हवा में उड़ान में सक्षम बनाएगा। जैसा कि ये टॉर्पीडो 20,000 फीट से हमारे P eight A Poseidon maritime patrol aircraft जो कि हाल ही में यूएसए अमेरिका से हमारे आर्म फोर्सेस की तरफ से खरीदा गया है, तो ये एयरक्राफ्ट से ये ये टॉर्पीडो को फायर किया जाएगा, जो कि फ्लाइंग करके डायरेक्ट शत्रु एनिमी के सबमरीन को अटैक करेगा और सबमरीन को पूरा तबाह कर देगा। सो फ्रेंड्स, पहले से ही ये P eight A Poseidon maritime patrol aircraft को हार्पून मिसाइल से लेस किया गया है, जो कि एनिमी के सबमरीन्स और बैटलशिप को टारगेट कर सकता है। सो फ्रेंड्स, हमारे DRDO के glider assisted torpedo programme में से ये एक लाइट टॉर्पीडो सायना को एक ग्लाइडेड वेपन में कन्वर्ट किया जाएगा, जो पंख और अन्य एयर कंट्रोल को कंट्रोल या नियंत्रण करता है और समंदर पानी को हिट करने के निकट यह अपने parachute को खोल देता है ताकि सही तरीके से टारगेट को डिस्ट्रॉय किया जा सके। ये टॉर्पीडो को जब फायर किया जाएगा तो ये 25 से 30 किलोमीटर दूर जाके अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय करता है। यह 20-25 किलोमीटर को पूरा करने के लिए ये टॉर्पीडो को 10 मिनट टाइम लगता है। मतलब ये 10 मिनट के अंदर फ्लाइंग करके अपने टारगेट को हिट कर सकता है। सो फ्रेंड्स, इसी तरह लेटेस्ट Defence Update देखने के लिए Defence Update BHARAT को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए, ऑल पर प्रेस कीजिए। मतलब यहाँ पर ये SMART टॉर्पीडो 10 मिनट तक ग्लाइड कर सकता है फायर के बाद। साथ साथ यहाँ पर हमारे DRDO की तरफ से कुछ देसी स्पेयर पार्ट कंपोनेंट्स को इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे कि glider adaptor kit, flight control computer, GPS, जो कि I R N S S based होगा, मतलब इंडियन रीजनल नेविगेशन सिस्टम, मतलब हमारे खुद की नेविगेशन में हम इसे ऑपरेट करेंगे। क्या भाई, क्या बढ़िया बात है। जीपीएस के बाद ये हमारे इंडिजिनस वर्जन है I R N S S. और जैसा आप लोगों को पता है कि अभी दुनिया में करीब 6 से 7 देश अपने खुद की इंडिजिनस नेविगेशन इस्तेमाल करते हैं। कुछ देश खुद ही डेवलप किए हैं, मतलब खुद इसे मैन्युफैक्चर किए हैं, डेवलप किए हैं, और कुछ देश इंडिया, रशिया और यूएसए, अमेरिका जैसे देश से सैटेलाइट खरीद के अपने नेविगेशन सिस्टम को डेवलप करते हैं। और ये दोनों सिचुएशन को तीन हज़ार इक्कीस तक, मतलब 3021 तक पाकिस्तान के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं आएगा। साथ साथ पाकिस्तान किसी देश से भी ये सिस्टम्स को खरीद नहीं पाएगा। लेकिन यहाँ पर हमारे DRDO की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये SMART टॉर्पीडो को 2021 अंत तक या 2022 फर्स्ट में इसे टेस्ट फायर किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये था टॉपिक। आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको जरूर अच्छा लगा होगा। एक बड़ा थम्स अप दीजिए, defanceupdatebharat को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।